नमस्कार, हिंदी साहित्य टीवी पर आपका स्वागत है आज हम जानेंगे जनेंद्र कुमार का शंशिप्त जीवन परीछे जनेंद्र कुमार का जन्म 1905 में हुआ इन्हें हिंदी के मनोवेज्ञानिक कता साहित्य का जन्म दाता कहा जाता है इनकी मृत्यू सन 1988 में हुई जनेंद्र की प्रमुक्रचनाये हैं परक, अनामश्वामी, सुनीता, त्यागपत्र, कल्यानी, आदी हिंदी साहित्य से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जुड़े रहे हिंदी साहित्य टीवी के साथ धन्यवाद